चुक चुक करती हुई काले रंग के इंजिन वाली रेल गाड़ी मेरे ख्याल से सभी ने देखी होगी चाहे पुरानी फिल्मों में चाहे अपने बच्पन में कई तो हमें से वो भागिशाली होंगे जो उसमें बैठ भी चुके होंगे वैसे अभी भी पहाडों पर चलने वाली जो शिमला टॉय ट्रेन है शिमला में चलने वाली शिमला टॉय ट्रेन वो अभी भी इसी प्रकार के छुक छुक करने वाले इंजिन यानि की स्टीम इंजिन से चलती है तो कभी कभी सवाल होता होगा मन में कि आखिर ये काम कैसे करता है ये इंजिन में हम कोईला डालते हैं और ये चलने लगता है तो चली देखते हैं ये काम कैसे करता है स्टीम इंजिन का अविशकार करीब 2500 साल पहले हुआ था स्टीम इंजिन के अविशकार के बाद इंडिस्ट्रिल रिवोलिशन एक तरह से आ गया था मशीने पावरफुल हो गई थी कई मशीने स्टीम जनरेशन की मदद से चलनी शुरू हो गई उसमें सबसे अच्छा एक्जामपल है आपका लोकोमोटीव इंजिन जो ट्रेन खीचने के काम में आने लगा था रेल इंजिन लोकोमोटीव इंजिन उस समय से जो चल रहे थे उसमें डिजाइन में बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं हुआ था जब तक कि वो पूरी तरह से बंद ना हो गए हो लेकिन अभी भी कुछ जगा पर हेरिटेज बना कर इनको चलाने का प्रयास चल रहा है चलिए देखते हैं कि ये स्टीम इंजिन लोकोमोटीव स्टीम इंजिन जो कि भाप से चलता है काम कैसे करता है सबसे पहले हमको समझना होगा कि स्टीम इंजिन होता क्या है तो स्टीम इंजिन वो मशीन है जो की हीट एनरजी जो स्टीम की हीट एनरजी है उसको मेकैनिकल एनरजी में कनवर्ड करता है यानि की यांतरिक उर्जा में कनवर्ड करता है जो steam की गर्मी है, steam की जो उश्मा है उसका इस्तिमाल हम करते हैं एक piston चलाने के लिए piston आगे पीछे घुमता है जिससे की हम links वगरा connect करके उसको rotational motion में यानि की गोल गोल घुमने वाले गती में परिवर्थित कर देते हैं जिससे की हमारा engine चलता है तो सारा का सारा हम steam की ताकत से यानि भाप की ताकत से यानि की वाश्प की ताकत से हम पूरा पूरा engine चलाने का प्रयास करते हैं Steam Engine के अंदर जाक कर हम लोग जड़ा देखते हैं उसके अलग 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 पार्ट्स और पार्ट्स के बारे में अलग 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 हिस्सों के बारे में जनकारी पराप्त करते हैं तो शुरू करते हैं वोस हिस्से से जहां पर कि ड्राइवर खड़ा होके कोईला जोकता है उसको कहते हैं फायर होल इस फायर होल में बेल्चे से कोईला जोका जाता है जिसमें की अंदर में आग लगाई जाती है आग कहां लगाते हैं वो हिस्सा कहते हैं हम फायर बॉक्स फायर बॉक्स के अंदर में आग लगाई जाती है ट्यूब्स काफी दिखाई दे रही होंगी इन ट्यूब्स को एक्शुली स्मोक ट्यूब्स कहते हैं जिसमें से की धूआ जाता है और पूरे चेम्बर को हम लोग कहते हैं स्मोक बॉक्स धूआ जाता है और अंदर धूए की जो गर्मी है बाहर इसके पानी जो रहता है उसमें जाता है पानी उबालने काम आता है जो ब्लास्ट पाइप है उसका काम होता है जो सिलिंडर में इस्तिमाल की गई स्टीम है यानि की वेस्ट स्टीम उसको स्मोक बॉक्स में चिम्नी के नीचे छोड़ना जिससे चिमनी में एक गती मिल सके धुए को बाहर निकालने के लिए थोड़ा आराम से धुए बाहर निकलेगा blast steam जो है blast pipe से जो steam निकलेगा जो waste steam है हमारा जो बचा हुआ steam है थोड़ी मदद करेगा धुए को अच्छे से बाहर निकालने के लिए super heater header super heater header वो pipeline है जिसमें कि super heated steam पास करेगा और जाएगा आपका piston में जो कि engine चलाने काम आता है मन में ये प्रशन उठेगा कि super heated steam क्या होता है heated steam क्या होता है steam तो steam होता है लेकिन बता दूँ आपको जैसे कि किसी एक दबाव पर एक प्रिशर पर जैसे अभी atmospheric pressure है जो साधारण atmospheric pressure है उसमें हम पानी उबालते हैं 100 degree centigrade पर 100 degree centigrade पर यदि इसी दबाव पर हम उसी उबले हुए पानी से निकलने वाले जो वाश्प है जो कि अभी थोड़ी गीली है जिसको कि हम कहते है saturated steam saturated steam यानि की गीली थोड़ी गीली भाप उसको हम किसी प्रकार से और गरम करेंगे तो उसका गीला पन खतम हो जाएगा और सुखी steam हो जाएगी और गरम करेंगे तो एकदम सुखी steam गरम होती जाएगी और energy इस्टोर करती जाएगी यानि उस steam में उस भाप में बहुत ज़्यादा energy हो जाएगी और उसको हम कहेंगे superheated steam ये superheated steam जो है superheated element pipes में बनती है यानि कि गिली steam को हम इस superheated pipes में से बास करते हैं एक बार फिर से इसको गरम करते हैं smoke से तो ये भाप और गरम हो जाता है बार गरम होके superheated steam बन जाता है dome वो उपर का खाली स्थान है जहाँ पर की saturated steam यानि की गिली steam जाकर इखटी होती है regulator valve का काम होता है steam को नियंतरित करना engine speed के हिसाब से तो थोड़ा खुलेगा regulator valve कम steam जाएगा piston में engine धीरे चलेगा थोड़ा ज़्यादा खुलेगा तो ज्यादा speed मिलेगी ज्यादा तेज इंजिन चलेगा ज्यादा steam जाएगा piston में पिस्टन जाती ही से आगे पीछे होंगे तो ये regulator valve engine operator के हाथ में रहता है इसका control जैसा कि नाम से समझ में आता है safety valve का काम होता है अतिरिक प्रेशर अगर boiler के अंदर में हो गया है तो उसको release कर देना ताकि boiler हमारा बचा रहे अगर अतिरिक प्रेशर हो जाएगा डिजाइन प्रेशर से उपर हो जाएगा तो boiler के फटने के या शतिगरस्त होने के chances होते हैं और अंत में सबसे उपर आता है ये चिमनी जहां से की धूँआ निकलता है काला काला चुक चुक करता हुआ धूआ ये जो चुक चुक वाली आवाज आती है वो वही steam है जो की piston से बाहर निकल रही है यानि की waste एक बाच चलने के बाच जो steam निकलती है वो waste हो जाती है और chimney के दवारा blast pipe में से chimney के दवार बाहर निकलती है और हर स्ट्रोक के साथ सब छुक चुक की आवाज करते हुए वो निकलती है बाहर जितना तेज इंजिन चलेगा उतना तेज छुक छुक होगा जितना धीमा एंजिन चलेगा उतना धीमे चुक चुक होगा अब जर्द देखते हैं कि असल में इंजिन काम कैसे करता है तो जैसा कि हमने बताया फाइर होल के थुरू आप जो है इसमें कोईला डाला जाता है और कोईले में आग लगा दी जाती है कोईले से पैदा होने वाली आग में निकला हुआ धुआ उसकी गर्मी को समेटे हुए रहता है फायर बॉक्स भी कम्पीट जो है गरम रहता है और इसके पूरे आसपास में पानी है तो ये गरम-गरम धुआ गया समॉक ट्यूप से आसपास के पानी को गरम करता हुआ जो की स्टीम बनना शुरू हो जाएगा और चिम्नी से बाहर निकल जाता है लेकिन रास्ते में सारी के सारी अपनी गर्मी या अधिकतर गर्मी अपने आस पास तैरते हुए पानी में ट्रांस्पर कर देता है जिससे की वो पानी उबलना शुरू हो जाता है पानी उबलता है और भाब बनता है ठीक है भाब बनके बॉयलर के उपर के हिस्से में वो जमा होता रहता है जितना गरम होगा उतना गरम भाब होगा उतना अधिक प्रेशर होगा वहां पर तो दबाओ बढ़ते जाएगा उपर में और तीरे धीरे चिमनी के रास्ते में धुआ निकलते रहता है उपर दबाओ बढ़ेगा saturated steam है थोड़ी गीली steam है वो यानि कि जैसा कि हमने कहा है वो अभी गीली steam है saturated steam है वो superheated steam नहीं है यानि कि जिस वातावरण में जिस तापमान पे पानी को उबलना है उसी तापमान पे steam भी है तो यानि कि इसको कहा जाता है थोड़ी नमी लिये हुए steam या saturated steam अंगरेजी का शब्द है saturated steam है यह जो steam है वो निकलेगा उपर स्थित regulator valve के जरिये वो regulator valve का control रहता है engine के जो driver है उनके हाथ में है कि कितना regulator खोलेंगे कितनी steam हमको आवश्रकता है कितना तेज इंजिन चलाना है उसके हिसाब से धीमा इंजिन में कम खोलेंगे regulator तेज इंजिन चलाना होगा तो अधिक खोलेंगे अधिक प्रिशर अगर हो जाता है तो safety wall से release हो जाता है boiler का pressure safety wall से रिलीज नहीं होगा तो boiler के damage होने का खत्रा है छती होने का खत्रा है तो regulator एक बार खुलता है उसमें से steam यानि saturated steam अभी थोड़ी गिली steam हो निकलती है और आपका superheater वाले tubes में प्रवेश कर जाती है superheater वाले tube में प्रवेश करके यह fire box तक पहुंचती है superheater वाले tube में जब पहुंचती है fire box में तो यह जो गिली steam है और गरम होती है उसको जो पहले से जलता हुआ कोईला है गरम धुआ है वो उस steam को और गरम करेगा और अब यह steam पूरी तरह से सुखी steam हो गई है superheated steam हो गई है अत्य धिक गरम steam हो गई है और फिर वह superheater header से निकल के piston में प्रवेश करने को त्यार है piston में प्रवेश करते समय में D slide wall वेख होता है जो की यह decide करता है कि piston के किस तरफ steam को जाना है और किस तरफ से steam को escape करके blast pipe के जरीए चिमनी से निकल जाना है तो D slide wall से piston में गया और piston आगे पीछे चलना शुरू हुआ और जिससे की हमारा engine का पहिया गोल गोल घूमने लगा यह है आपका railway engine के चलने का पूरा system तो यह है पूरा खेला जो की कोईला एक तरस हम डालते हैं थोड़ा पानी डालते हैं और हमारा rail का engine छुप छुप करके चल पड़ता है करता है